rgpv offline exam को ऑपरेट करने के लिए सबसे पहले आपको degree dot R G P V exam dot in portal को ओपन करना होगा, जैसे ये मैंने किया हुआ है। आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों एग्जाम्स के इंस्ट्रक्शन मुझे दिख रहे हैं होम पेज पर। आप अगर ध्यान से समझें कि एमसीक्यू का मतलब है ऑनलाइन एग्जाम, मतलब एक ऑनलाइन एग्जाम में आपको कुछ एमसीक्यूज यहाँ पर दिखेंगे और ऑफलाइन एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। आप अपनी answer sheet लिखेंगे और उस answer sheet को इस पोर्टल पर अपलोड करेंगे। तो दोनों में थोड़ा सा आपको डिफरेंस समझना होगा। यहाँ हम बात करते हैं ऑफलाइन एग्जाम की। तो सबसे पहले मैं लॉगिन कर लेता हूँ। मैं एक, मैंने एक डमी आईडी से रजिस्टर्ड अपने आप को पहले से किया हुआ था और ये मैंने अपना आईडी एंटर किया। मैं अपना पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। जैसे ही मैं लॉगिन होता हूँ तो आप देखेंगे कि मेरा जो डैशबोर्ड है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट में मेरी बेसिक डिटेल्स हैं, जो मेरी पर्सनल डिटेल्स हैं। तो ये मैंने कुछ डमी एंट्री अपनी की हुई थी, मेरा नाम, enrolment number, mobile number, email ID. और सेकंड पार्ट में राइट साइड आप देखें तो आप मुझे जितने भी पेपर कोड्स मिले हैं वो सारे पेपर कोड, और यहाँ पर मैंने देखिए आप तो यहाँ पर मैंने एक डेमो नाम का एक पेपर कोड एंटर किया था, जिससे मैं आपको एग्जाम्पल में समझाऊंगा। अगर आपका सब्जेक्ट का नाम या टाइटल यहाँ पर शो नहीं होता है तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। आप ये ज़रूर याद रखिएगा, इंश्योर कीजिएगा कि आपके पेपर कोड जो है वो प्रॉपर होने चाहिए। जैसे इलेक्टिव अगर है तो इलेक्टिव सब्जेक्ट में आपका पेपर कोड प्रॉपर होना चाहिए। लाइक यहाँ पर लिखा हुआ है C S seven zero two C, तो ये प्रॉपर वैसा ही होना चाहिए। तो इसे आपको इंश्योर करना होगा। अगर आप देखें तो यहाँ पर मेरा एग्जाम शेड्यूल्ड है, इसलिए स्टार्ट बटन मुझे इनेबल आ रहा है, अवेलेबल है मेरा एग्जाम, और ये ऑफलाइन एग्जाम अवेलेबल है। क्योंकि मैंने इस आईडी को पहले भी यूज़ किया था कुछ स्टूडेंट्स को डेमो देने के लिए, तो मेरी पहले से एक फाइल अपलोडेड दिखेगी आपको, तो उसे आप बिल्कुल इग्नोर कीजिएगा। मैंने स्टार्ट एग्जाम बटन पर क्लिक किया तो ये एक विंडो ओपन हो गई है। देखिए मेरी प्रीव्यू में एक फाइल पुरानी एक फाइल अपलोड हो गई है, लेकिन हम नई फाइल भी अपलोड करके यहाँ पर देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप अपलोड कॉपी फॉर डेमो, सबसे ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है upload copy for demo. Upload copy for demo का मतलब है कि डेमो ये मेरा पेपर कोड है जो लास्ट स्क्रीन पर आपने देखा था, तो डेमो मेरा पेपर कोड था। लाइक आपका पेपर कोड है C S seven zero eight, तो यहाँ लिखा होगा upload copy for C S seven zero eight. आप इंश्योर कर लीजिए जिस पेपर कोड के लिए आपने स्टार्ट बटन पर क्लिक किया है वो पेपर कोड यहाँ पर लिखा हुआ है या नहीं। आगे हम देखेंगे तो यहाँ डाउनलोड क्वेश्चन पेपर का एक बटन हमें दिख रहा है। कुछ स्टूडेंट्स को ये बटन नहीं दिखेगा, वो स्टूडेंट्स होंगे rgpv के, क्योंकि rgpv ने आपको इंस्ट्रक्शन में एक अलग यूआरएल दी हुई है जहां से आप अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे। आपको इस पोर्टल का सिर्फ यूज करना है अपनी कॉपी को अपलोड करने के लिए, लेकिन यूआईटी स्टूडेंट्स और अदर स्टूडेंट्स को ये डाउनलोड क्वेश्चन पेपर का लिंक इनेबल दिखेगा, ये बटन आपको यहाँ पर दिखेगा। तो आप अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। आप उस क्वेश्चन पेपर को देखकर अपनी एक answer sheet लिखेंगे।
उसे हम अपलोड करेंगे। अपलोड के लिए यहाँ पर देखिए अपलोड answer sheet नाम का बटन है, हम देखते हैं अभी इसे ऑपरेट करके। पहले हम इस पूरे डैशबोर्ड को समझ लेते हैं, इसमें और क्या क्या फंक्शनैलिटी है। सबमिट बटन है कि मैं जो भी अपलोड करता हूँ कॉपी उसे मैं सबमिट कर देता हूँ। प्रीव्यू का एक है, यहाँ पर अगर आप देखें प्रीव्यू पैनल में तो यहाँ पर मुझे आप देखिएगा कि सारे कंट्रोल्स दिख रहे हैं, पेजेस दिख रहे हैं, zoom in zoom out, download के कुछ बटन्स दिख रहे हैं, तो बेसिक कुछ बटन्स मुझे दिख रहे हैं। डाउनलोड एंड प्रीव्यू बटन क्या करेगा इस पर हम अभी चर्चा करते हैं। लास्ट में अगर आप देखें तो यहाँ और लिखा हुआ है, और का मतलब है या तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करें या तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करें। सेकंड प्रोसेस अगर आप फॉलो करते हैं तो इस इस प्रोसेस को आपको पहले ही इंस्ट्रक्शन में गिवन होगा कि आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं, एलिजिबल हैं या नहीं है। देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है choose centre for copy submission, मतलब आपको अगर किसी भी वजह से आप अपनी कॉपी इस पोर्टल पर सबमिट नहीं कर पाए, अपलोड नहीं कर पाए, एक्स वाई जेड कोई भी रीज़न है, और अगर आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आप अपनी कॉपी सेंटर पर जमा कर सकते हैं तो आप इस ऑप्शन का यूज़ करेंगे, वरना आप इस ऑप्शन को उपयोग में नहीं लाएंगे। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर कुछ इंस्टीट्यूट्स की लिस्ट है, लेकिन आपको इस इंस्टीट्यूट इन इंस्टीट्यूट की लिस्ट में अपना जो कॉलेज होगा, जो जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, जैसे मैं एल एन सी टी में पढ़ता हूँ तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ एल एन सी टी कॉलेज। तो मैंने एल एन सी टी कॉलेज यहाँ पर चूज़ किया क्योंकि मैं एल एन सी टी कॉलेज में पढ़ता हूँ और उस कॉलेज में ही आप अपनी answer sheet को, answer sheet की जो फिजिकल कॉपी होगी वो सबमिट कर सकते हैं। ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि आप पढ़ते अगर एल एन सी टी में हैं और आप बंसल कॉलेज यहाँ पर मेंशन करके बंसल कॉलेज में अगर अपनी answer sheet देना चाहें तो ये पॉसिबल नहीं है, आपकी answer sheet मान्य नहीं होगी। जिस कॉलेज के आप स्टूडेंट हैं आपको उसी कॉलेज में सबमिट करनी है और यहाँ पर आपको स्टेटस भी चेंज करना होगा ताकि हम ट्रैक कर सकें कि किसी भी वजह से आपकी answer sheet भी अपलोड नहीं हो पाई थी और आपने अपने कॉलेज में सबमिट कर दी है और जिसका स्टेटस आपने यहाँ पर अपडेट किया हुआ है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर शायद आपको मुश्किल हो सकती है, शायद आप एब्सेंट भी मार्क हो सकते हैं। तो इसलिए आपको सबसे पहले अपना कॉलेज यहाँ सेलेक्ट करना होगा जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं। चलिए हम ऊपर आते हैं। अभी मैं मानता हूँ कि मैं इस ऑप्शन को चूज नहीं करता हूँ, हम ऊपर आ जाते हैं। हम डायरेक्टली ऊपर आते हैं कि भाई मुझे आ, मेरी answer sheet upload करनी है। तो यहाँ पर अपलोड answer sheet नाम के बटन पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आप देखिए ये मैंने एक answer sheet, एक कोई पीडीएफ फाइल को मैंने डमी कुछ पीडीएफ फाइल्स मेरे पास थी, मैंने अपलोड किया। यहाँ पर पीडीएफ फाइल जो है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि जो भी answer sheet होगी वो आपका एक्सटेंशन जो होगा वो डॉट पीडीएफ होना चाहिए, मतलब वो पीडीएफ फाइल होना चाहिए, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ है कि वो तीस एम बी से उसका साइज़ कम होना चाहिए, क्योंकि टेक्निकली भी अगर हम बात करें तो तीस एम बी से अगर ज़्यादा साइज़ है और अगर आपका इंटरनेट स्लो है तो आपको बहुत मुश्किल हो सक हो सकती है और शायद आपका जो आपको गिवन टाइम स्लॉट है वो भी आप मिस कर सकते हैं और कॉपी अपलोड नहीं होगी। तो ये प्रॉब्लम ना आए इसलिए एक स्टैंडर्ड साइज़ हमने डिसाइड किया है थर्टी एम बी। मैंने जैसे ही इस फाइल को चूज़ किया, अब मैं इसे सबमिट कर देता हूँ। सबमिट that means कि मैं फाइनली सबमिट करना चाहता हूँ कि मैंने ये फाइल सिलेक्ट की है जो मैंने अपलोड कर दी थी।
प्रोसेस होगी। प्रोसेस में शायद आप, मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है, लेकिन शायद आपको टाइम लग सकता है। टाइम इसलिए लग सकता है क्योंकि आपकी जो फाइल होगी वो थोड़ी सी बड़ी होगी। मेरी फाइल बिल्कुल छोटी सी एमबीज में फाइल है, तो आपको थोड़ा पैशंस रखना होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने फाइल मेरी सबमिट की और प्रॉपर अपलोड हो चुकी है सर्वर पर, तो उसका एक मुझे प्रीव्यू यहाँ पर दिखेगा। अगर ये देखिए प्रीव्यू पूरा प्रॉपर दिख रहा है, इसके पेजिनेशंस वगैरह मैं चेक कर लेता हूँ कि हाँ पूरी फाइल मेरी अपलोड हुई है या नहीं हुई है, ये सारी चीज़ हम देख लेते हैं। अगर आपने सबमिट किया और आपका प्रीव्यू दिख गया है, that means कि आपने सक्सेसफुली अपनी जो फाइल है, अपनी जो कॉपी है answer sheet, उसे सक्सेसफुली सर्वर पर अपलोड कर दिया है। ओके, अगर किसी भी केस में आपकी ये फाइल यहाँ पर नहीं दिखती है, मैं ऐसा मानता हूँ कि शायद आपकी ये फाइल यहाँ पर नहीं दिखती है, तो आप सबसे पहले डाउनलोड एंड प्रीव्यू बटन पर क्लिक कीजिएगा। डाउनलोड एंड प्रीव्यू पर जैसे ही हम जाते हैं तो ये ऑटोमेटिकली आपकी फाइल के लिए रिक्वेस्ट करेगा सर्वर पर, और आपकी फाइल अगर सर्वर पर होगी तो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। That means कि सर्वर पर वो फाइल आपकी अपलोडेड है। ओके, तो अगर वैसा भी कर लेते हैं और फाइल अगर आपको दिख जाती है, that means आपकी फाइल सक्सेसफुली अपलोड सर्वर पर हो चुकी है। चलिए, अब मैं मानता हूं कि मैंने शायद गलती से दूसरी फाइल चूज कर दी है और अपलोड कर दी थी, ऐसा मुझसे गलती से हो गया, तो आपको बिल्कुल चिंता करने की बात नहीं है। आप फिर से अपलोड फाइल्स में जाएं, आप फिर से, जैसे मैं ये चूज कर लेता हूँ और ये मैंने सबमिट किया। अब मैंने नई फाइल सबमिट की है, फिर से ये प्रोसेस हुई और ये अपलोड मैंने की। यहाँ पे मेरी नई कॉपी आ चुकी है। अगर आप देखें तो ये मेरी नई कॉपी आ चुकी है। तो इसका मतलब अगर आप समझें तो इसका बिल्कुल सिंपल सा मतलब है कि जो लास्ट answer sheet आप अपलोड करेंगे वही मान्य होगी, बाकी फाइल्स आपकी चली जाएंगी, यहाँ से ओवरराइट नई फाइल होती जाएगी। तो ये जो फाइल है अब ये मेरी फाइनल फाइल हो गई है, है ना। तो ऐसा अगर आपको कोई डाउट है कि आपकी फाइल अपलोड नहीं हुई है तो आप अगेन अगर आपका टाइम स्लॉट गिवन जो टाइम स्लॉट अभी है तो उस टाइम स्लॉट में आप अपनी फाइल को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, आ, मैंने इस पोर्टल के बारे में लगभग आपको सारी बातें बता दी हैं। मैंने इस पोर्शन के बारे में बताया है, इस बटन के बारे में भी आपको बताया है, डाउनलोड प्रीव्यू के बारे में, और लगभग सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आपको। आपको सबसे पहले degree dot R G P V exam dot in नाम के पोर्टल को ओपन करना होगा। लॉगिन करेंगे, लॉगिन करके एक डैशबोर्ड आएगा, जो पेपर कोड आपका मेंशन होगा जिसका आज एग्जाम है, उसके आगे एक स्टार्ट बटन होगा। स्टार्ट बटन पर आप क्लिक करेंगे तो एक विंडो पेयर होगी, ये वाली विंडो ओपन होगी जिसमें आप अपनी फाइल को अपलोड कर देंगे, डाउनलोड क्वेश्चन पेपर कर सकते हैं, प्रीव्यू देख सकते हैं, डाउनलोड प्रीव्यू भी कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है ये करें। अगर आपका यहाँ अपलोड हो चुका है तो अननेसेसरी आप इस बटन पर क्लिक ना करें तो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आप यहाँ देखें तो और में आपको एक इंस्टीट्यूट की लिस्ट है, मैंने यहाँ पर आपको बाकायदा मेंशन किया है कि इंस्टीट्यूट आपका वही होना चाहिए जिस कॉलेज में आप पढ़ते हैं।
ताकि आप उसी कॉलेज में ही सबमिट करें और दूसरे कॉलेज में अगर आप अपनी फाइल सबमिट करते हैं, आंसर शीट सबमिट करते हैं, तो वो आंसर शीट मान्य नहीं होगी। यहाँ स्टेटस अपडेट करना ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आपकी कॉपी ट्रैक हम नहीं कर पाएंगे। तो ये एक बेसिक सी मैंने पोर्टल के बारे में आपको समझाया कि कैसे हम rgpv exam में, ऑफलाइन एग्जाम में अपनी कॉपी अपलोड कर सकते हैं। तो very all the best, thank you.